अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है सबका? उम्मीद है सब खैर आफ़ियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज की रेसिपी लेकर आई हूँ दलीम, हलीम या फिर खिचड़ा। तो khichraki recipe बनाऊंगी मैं, स्पेशल रेसिपी है ये muharram ul haram के लिहाज से। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर गंदम ले ली थी मैंने 200 ग्राम और इसे मैंने 6 घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। तो इसे मैं पानी डालकर उबलने के लिए रख दिया है और पानी मैंने इसके अंदर शामिल कर दिया था 1 लीटर जितना। तो पानी जो है वो अभी उबल रहा है और तकरीबन 20 से 25 मिनट इसको बॉयल आ चुका था। तो उसके बाद अब मैं चने की दाल यहाँ पर मैंने भिगो कर रख दी थी 100 ग्राम, ये मैंने इसके अंदर शामिल कर दी है। और इसी तरह इसमें मज़ीद गर्म पानी डालकर मैं इसे पकने के लिए रख दूँगी। तो आपको जब भी पानी इसमें मज़ीद ऐड करना हो तो आप गर्म करके डालिएगा। यहाँ पर मसूर की दाल मैंने ले ली है, धुली और बग़ैर धुली दोनों मैंने मसूर की दाल जो है वो मिक्स कर ली है। 100 ग्राम भिगो दी थी मैंने ये, और मूंग की दाल है धुली हुई, ये भी मैंने 100 ग्राम ली है और इसको भिगो दिया था पानी में धोकर। और इसी तरह जी मैंने ले ली यहाँ पर जौ का दलिया। अगर आपके पास साबुत जौ हो तो आप वो भी ले सकते हैं, मेरे पास दलिया मौजूद था, मैं दलिया शामिल कर दूँगी। तो 100 ग्राम मेरे पास दलिया है और इसे मैंने धोकर भिगो दिया है। और इसी तरह मैंने ले लिए जी यहाँ पर 100 ग्राम जितने चावल, जो भी आपके घर में मौजूद हों या बनते हों आप ले लीजिए। 100 ग्राम मैंने चावल ले लिए और इनको भी मैंने भिगो दिया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने भिगो दी हैं तकरीबन एक एक घंटा पहले। ये देखें, तो चेक कर लेते हैं दाल और गंदम किस हद तक गल चुकी है। तो देखें अच्छा खासा पानी जो मैंने डाला था इसके अंदर वो काफ़ी कम हो चुका है, थोड़ा सा पानी रह चुका है। तो अब मैं मज़ीद पानी शामिल करके और इसके अंदर जो दालें भिगो कर रखी थी वो सारी मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगी। ये देखें, तो पानी अब जब भी डालिएगा गर्म पानी डालिएगा, ठंडा पानी आप मत डालिएगा। तो मूंग की दाल मैंने डाल दी है, साथ ही मैं जी इसमें डाल देती हूँ मसूर की दाल और चावल डाल दिए हैं मैंने, मसूर की दाल डाल दी है और इसी तरह जौ डाल दिए हैं। तो ये सारी चीज़ें मिक्स करके मज़ीद पानी शामिल करूँगी मैं तकरीबन 3 लीटर जितना, और इनको बिल्कुल हल्की आंच पर रख दूँगी, हल्की आंच पे ये गलने तक के लिए, ताकि ये पक जाएँ। नमक मैंने डाल दिया है यहाँ पर तकरीबन 2 खाने के चम्मच जितना। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो हल्दी डाल रही हूँ यहाँ पर मैंने 2 चाय के चम्मच भरकर, ताकि अच्छा सा दालों में कलर आ जाए। तो अब जी इनको हल्की आंच पर पकने के लिए मैं रख दूँगी ढाँप के तकरीबन 1.5 से 2 घंटे के लिए, और साथ साथ चम्मच भी चलाते रहेंगे। तो गोश्त के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर कुकिंग ऑयल ले लिया है तकरीबन 4 टेबल स्पून जितने, और 3 अदद मेरे पास मीडियम प्याज थी वो काट के मैंने स्लाइस में डाल दी और ब्राउन कर ली है। और इसमें से कुछ प्याज जो है वो मैं निकाल लूँगी गार्निशिंग के लिए, और बाकी प्याज इसी में रहने दूँगी। ये देखें, थोड़ी सी प्याज मैं निकाल लूँगी गार्निशिंग के लिए, आप अलहदा भी गार्निशिंग के लिए बना सकते हैं। तो गोश्त मैंने ले लिया यहाँ पर 2 किलो।
तो प्याज के साथ इसको अच्छे से भून लूँगी मैं। तो देखिए जी, गोश्त का कलर जो है वो तब्दील हो चुका है। अब मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट दो दो खाने के चम्मच भर के। तो लहसुन अदरक के साथ इसे मज़ीद भून लेंगे तीन चार मिनट के लिए। साथ मसाले डाल दूँगी। नमक मैंने डाला है यहाँ पर दो खाने के चम्मच भर के, धनिया पाउडर है दो खाने का चम्मच भर के, लाल मिर्च का पाउडर है दो खाने का चम्मच भर के, हल्दी पाउडर डाल दिया है मैंने दो चाय के चम्मच भर के। मसाले अपने जायके के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये मसाले जो हैं वो गोश्त की ग्रेवी के लिए हैं और जो दालों के लिए मसाला है वो अलग से तैयार किया जाएगा। और तो ये देखें मसाला अच्छे से भुन चुका है और तरी जो है वो ऊपर आ चुकी है। तो अब मैं इसकी एक्स्ट्रा जो इज़ाफ़ी ऑयल है वो मैं निकाल दूँगी गार्निश के लिए, सर्विंग टाइम पे डालने के लिए। तो अब गोश्त के अंदर जो है ना वो मैंने पानी डाल दिया है यहाँ पर तकरीबन एक लीटर जितना। तो गोश्त को गल जाने तक मैंने पका लिया था। ये देखें जी गोश्त अच्छे से नरम हो चुका है। कुकर में मैंने पकाया था, अगर आप बिना कुकर के पकाएं तो फिर तकरीबन आधा पौना घंटा लग सकता है। कुकर के अंदर मैंने इसको बीस मिनट पका लिया था। तो ये देखें जी मैंने गोश्त को जो है वो बिल्कुल मैश कर दिया है इस तरह चम्मच के साथ, यानी कि इतना गल चुका है कि ये आराम से चमचे के साथ ही मैश हो रहा है। तो इस तरह से इसकी बोटियाँ जो है वो मैं सारी मैश कर लूँगी। देखिए गोश्त को आप इतना गला लें कि वो आसानी से मैश हो जाए। ये देखें गोश्त जो है वो बिल्कुल पिस चुका है, चम्मच की मदद से ही मैंने पीस लिया है, कितना यानी कि गल चुका था। तो अब ये कौरमा जो है वो तैयार हो चुका है दालों में डालने के लिए। तो यहाँ पर जी दालें भी जो हैं वो पकते हुए काफ़ी हद तक पानी इनका खुश्क हो चुका था और दालें तकरीबन पक चुकी हैं। तो अब यहाँ पर मैंने वो जो कि मैं कौरमा तैयार कर रखा था वो इसमें शामिल कर दिया है और इसको मैं अब मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके मज़ीद मैंने इसके अंदर पानी शामिल कर दिया है, यानी जिस बर्तन के अंदर गोश्त पकाया था कुकर के अंदर जो मसाला उसमें लग गया था उसी के अंदर मैंने एक गिलास पानी शामिल करके, ताकि वो मसाला इजाफ़ी जो है वो ज़ाया ना हो। खड़े मसाले मैंने यहाँ पर ले लिए हैं, लौंग ले ली है मैंने सात से आठ अदद, बादियान का फूल ले लिया है एक, इलायची और इसी तरह दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं चार अदद, ज़ीरा ले लिया है एक चाय का चम्मच, काली मिर्च एक चाय का चम्मच, बड़ी इलायची तीन अदद है और जायफल जावत्री है आधा आधा चम्मच चाय का चम्मच और एक अदद है मेरे पास तेज़ पत्ता। और इन चीज़ों को मैं पीस लूँगी। और ये देखें पीस लिया है मैंने मसाला सारा। और यहाँ पर मैंने ले लिया चाट मसाला दो खाने के चम्मच जितना, और कुछ मसाले और ऐड करूँगी। यहाँ पर मैंने दालचीनी पाउडर ले लिया है आधा चाय का चम्मच और कुटी हुई लाल मिर्च ले ली है दो खाने के चम्मच भर के, अदरक पाउडर ले लिया है एक चाय का चम्मच, लहसुन पाउडर एक चाय का चम्मच और सौंफ ले लिए हैं मैंने पीसे हुए दो चाय के चम्मच। तो ये सारे मसाले जो हैं वो अलग से तड़का तैयार कर लेंगे। यहाँ पर कुकिंग ऑयल ले लिया था मैंने एक टेबल स्पून जितना और उसके अंदर ये मसाले डालकर मैं पका लूँगी अच्छा सा। तो पानी का छींटा देकर इसको पका लूँगी मैं अच्छे से, जब तक कि ये मसाला जो है वो सही से भून नहीं जाता। तो चम्मच चलाते हुए इसे मज़ीद भून लेंगे।
ताकि अच्छे से इसकी मसाला जो है वो रेडी हो जाए, तड़का जो है हलीम का वो रेडी हो जाए। तो आप चाहें तो ये सारे मसाले पहले भी ऐड कर सकते हैं, आखिर में डालने से इसका टेस्ट जो है वो बहुत ही मज़ेदार हो जाता है। तो मसाले को हम पानी का छींटा देते हुए इसे पका लेंगे। तकरीबन दो मिनट लग गए थे मुझे इस मसाले को भूनते हुए। तो जब ऑयल ऊपर आ जाए और मसाला जो है वो नीचे बैठने लगे तो आपका ये मसाला तड़का जो है वो रेडी है। तो ये देखें जी, मसाला हमारा रेडी हो चुका है, तड़का जो हलीम के लिए तैयार कर लिया है। तो चूल्हा बंद कर देते हैं और इसको डाल देते हैं हलीम के अंदर। तो ये देखें जी, अब हलीम के अंदर मसाले को शामिल करके तो मिक्स करके अच्छे से इसे मज़ीद पकने के लिए रख दूँगी मैं पाँच से सात मिनट, ताकि मसाले अच्छे से दालों के अंदर जो है वो जज्ब हो जाएं। और बहुत ही ज़बरदस्त हलीम जो है वो हमारी रेशेदार जो है वो तैयार हो चुकी है। अब मिक्स कर लेते हैं इसको। तो इस स्टेज पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिर्च जो है वो चेक कर लीजिए, जो भी आपको कम या कम चीज़ लगे वो आप डाल सकते हैं। तो अब मज़ीद इसे हल्की आंच पे मैं पका लूँगी पाँच से सात मिनट और चम्मच भी चलाते रहेंगे ताकि अच्छे से जो गोश्त और मसाले हैं और जो दालें हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो दालों को जो है वो मैंने एक दफ़ा ब्लेंडर जार में डालकर पीस लिया था। तो आप चाहें घोट सकते हैं और चाहें तो आप जूसर में डालकर या ब्लेंडर जार जो भी आपके पास मौजूद हो उसमें बना सकते हैं। तो देखिए कितनी ज़बरदस्त जो खिचड़ा है हमारा वो रेडी हो चुका है। तो इसको गार्निश कर लेंगे इसी तरह ब्राउन प्याज के साथ जो मैंने निकाल ली थी पहले, और साथ डाल दूँगी मैं जी यहाँ पर कटी हुई हरी मिर्च, अदरक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लीजिए जो चीज़ आपको पसंद है। और इसी तरह चाट मसाला और लीमू के साथ इसे सर्व कीजिए, बहुत ही मज़ेदार इसका टेस्ट, बहुत ही ज़बरदस्त। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नई रेसिपी लेकर हाज़िर होती हूँ। अल्लाह हाफिज़।